मैं सभी का स्वागत करता हूं Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। बच्चों पैनिक मत होना, आप अपनी स्टडी चालू रहने दो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को लगता है कि एग्जाम पोस्टपोन्ड होने वाली है, कोरोना वायरस के पेशेंट बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं। तो मैं सभी को मैं रिक्वेस्ट करता हूं बच्चों, बिल्कुल डरना मना है। हम लोग हमारी स्टडी मोटिवेशनल से, self motivational is most importance. मैं बहुत कहानी बोल चुका हूं, रोज मोटिवेशनल करते रहता हूं, लेकिन अब अपनी स्टडी ऑनेस्टली करना है। आप लोगों के लिए हम लोग तैयार है बच्चों। मैं एक सीरीज भी चालू करने वाला, जब आपका हॉल टिकट आने वाला है, हॉल टिकट मतलब एडमिट कार्ड आएगा, तब बच्चों मैं टॉप 10 क्वेश्चन मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट 10-15 क्वेश्चन हर चैप्टर वाइज देने वाला हूं। तो बच्चों आप अपनी तैयारी करना। आज हम लोग थंबनेल से पता लगा है कि class 10th एंड 12th का रिजल्ट का अपडेट क्या है सर, क्या नहीं, उसके ऊपर मैं आपको कुछ लिंक सबूत के साथ दूंगा बच्चों। पूरा वीडियो सुनना है, शेयर करना है, लाइक करना है, नए तो सब्सक्राइब भी करना है। पूरा वीडियो सुनना बहुत ही जरूरी है। अब देखो बच्चों, टोटल डिविजनल बोर्ड हमारे पास 9 है, जैसे कि पुणे, नागपुर, औरंगाबाद, मुंबई, कोल्हापुर, अमरावती, नासिक, लातूर एंड कोकण। पूरे महाराष्ट्र के 9 डिविजनल, मतलब ये मेन पुणे मेन डिवीजन है बच्चों हमारा, लेकिन उसके अंडर ऐसे ये पूरे बोर्ड्स आते हैं बच्चों। इसका जो काम है, आपको 14 जून का अगर न्यूज देखी होगी है ना, नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगी बच्चों। आपको इसमें बताया गया है कि 85% पेपर पूरे चेक हो चुके हैं, असेसमेंट हो चुका है, मॉडरेशन हो चुका है, सब कुछ हो चुका है। लेकिन बच्चों कल मैंने और एक लेक्चर मॉर्निंग में लाइव सेशन में आपको बताया कि लातूर बोर्ड, ये जो लातूर बोर्ड है बच्चों, इसका नियर अबाउटली हेडिंग में ही 98% काम हो चुका है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे बच्चों, औरंगाबाद का बोर्ड का भी बहुत सारा काम हो चुका है, उसके बाद में अमरावती का बहुत सारा काम हो चुका है बच्चों, उसके बाद में नियर अबाउटली नासिक का भी हो चुका है, कोल्हापुर का हो चुका है, है ना, यहाँ पे नागपुर का भी हो चुका है। ओनली 2 बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा सवाल उठता है बच्चों। आपके मालूमात के लिए, यहाँ पे मुंबई में थोड़ी प्रॉब्लम ज्यादा है, ज्यादा पेशेंट है, इसके कारण बच्चों इस बोर्ड में मतलब लगभग काम तो हो चुका है, लेकिन थोड़ा काम बाकी है। इसका पुणे बोर्ड का भी थोड़ा काम, मतलब जहां पे बहुत ही ज्यादा मतलब कंटोनमेंट जोन है, वहां पे बिल्कुल रेड जोन है, वहां पे कुछ नहीं, मतलब बाहर भी नहीं निकाल सकते, ऐसी सिचुएशन जहां जहां है वहीं के पेपर थोड़े, मतलब वो भी पेपर असेसमेंट हो चुका है, लेकिन मॉडरेशन थोड़ी चीजें रहती है बच्चों वो इंटरनल, वो बाकी है। इसीलिए बच्चों उन्होंने 14 तारीख को जो पेपर में कहा है 85% असेसमेंट एचएससी एसएससी बोर्ड के हो चुका है।
बात समझ में आ गई। और उसके साथ में बच्चों आपको पता होना चाहिए क्लास 10 के टोटल आपके पास sixteen lakh thirty nine thousand eighty eight hundred sixty two student है। क्लास 12 के टोटल मतलब तो वैसे तो अबव 15 लाख के ऊपर स्टूडेंट ने एग्जामिनेशन का फॉर्म भरा था, लेकिन जो एग्जाम दिए बच्चों ने ये है fourteen lakh twenty one thousand nine hundred thirty six इतने बच्चों ने एग्जाम दे चुके हैं। तो बच्चों इसका जो रिजल्ट अगर आप लोग सोचोगे तो नियर अबाउटली मैं आज के डेट में, आज के शाम तक मैं करीब करीब इसको 90% मानूंगा बच्चों, क्योंकि काम बहुत फास्ट चालू है बच्चों, 90% काम हो चुका है। 10% काम क्या होता है मैं बताता हूं आपको। 10% में बच्चों जो सीएम का काम होता है, सीएम मतलब चीफ मॉडरेटर, एक सब्जेक्ट के लिए एक बोर्ड में तो टोटल 9 ही सीएम होंगे और ज्यादा पेपर होते नहीं बच्चों, मतलब एक बोर्ड में ज्यादा से ज्यादा पांच सौ हजार पेपर होते हैं ज्यादा से ज्यादा, तो एक तो उसके अंदर भी कुछ मॉडरेटर लोग काम करते हैं। तो बच्चों ये जो 10% काम है ना उसको ज्यादा से ज्यादा बच्चों मेरे ख्याल से 15 डेज लगने चाहिए बस इस काम को। हो गया, मतलब जून महीना खत्म हो गया अपना, पूरा हो चुका है। और उसके बाद में सभी पेपर <coughs> ये जो होता है उसका एक पेज फाड़ के वो पुणे में लेके जाते हैं बच्चों, जो आपके मार्क लिखे हुए आपने देखा होगा वहां पे मॉडरेटर, चीफ मॉडरेटर, एग्जामिनर जब पेपर लिखते थे, याद है आपको, वो जो पेज है वो पूरे पेजेस जाते हैं पुणे में, और वहां पे मशीन्स होती है बच्चे, मशीन में वो डाल के पूरे के पूरे रिजल्ट तैयार करने के लिए तैयारी करते हैं। वो ज्यादा से ज्यादा 8-10 दिन का काम होता है, वो भी खत्म। तो मेरे ख्याल से बच्चों हम लोगों को जो जुलाई की 7 जुलाई, ठीक है, टू 14 जुलाई के बीच में जो डेट दी है, जो प्रेडिक्शन दिया था हमारे जो शालेय शिक्षण मंत्री varsha gaikwad, उन्होंने करेक्ट इसी हिसाब से दिया है और उस हिसाब से रिजल्ट आएगा। जैसे कि बाकी एग्जाम के बारे में आपको लग रहा है कि होगा नहीं होगा, मेरे ख्याल से बच्चों ये जो रिजल्ट है सेकंड वीक जो है, सेकंड वीक ऑफ जुलाई, जुलाई का जो सेकंड वीक होगा बच्चों उसमें आपका श्योर 100% रिजल्ट आने के मैक्सिमम, मतलब मैं तो आपको 100% बोलूंगा, मैं तो 99 ही नहीं बोलूंगा, 100% चांसेस है इस हिसाब से जो हमारे पास न्यूज़पेपर के हिसाब से जो एनालिसिस कर रहा हूं, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। जो चौदह, ये 14 जून की डेट में आया था बच्चों, और लातूर बोर्ड का आपको जो कल का जो था है ना, आपको उसमें वो न्यूज मैंने ऑलरेडी कल के इसमें बताया आप लोगों को, इसका लाइव सेशन भी लिया था। तो मेरे ख्याल से बच्चों यहाँ पे सेकंड वीक इसके बीच में ही आएगा, मतलब 10 15, 10 तारीख के और 14 तारीख के बीच में आना चाहिए एज पर माय विश। मतलब सेकंड वीक पकड़ रहा हूं, थोड़ा वेरिएशन हो सकता है एक दो दिन का, लेकिन बच्चों रिजल्ट का बहुत ही काम फाट चले, भले वो रेड जोन हो, मतलब ग्रीन जोन हो, कोई भी हो। बच्चों आपको पता होना चाहिए ये सभी इसमें भी पेपर जो रिजल्ट है ये तैयार हो चुका है। ओनली दो ही यहाँ पे मुंबई और पुणे, यहाँ पे ही थोड़ा सा काम बाकी है, इसलिए परसेंटेज कम हो गया। देखो बाकी बोर्ड में तो मैं तो बोल रहा हूँ कि 95 के ऊपर काम हो चुका है, और ये इस हिसाब से आज, आज के शाम तक बच्चों 90% रिजल्ट तैयार हो चुका है। लेकिन बच्चों जो बाकी काम होता है उसके लिए थोड़े दिन लगते हैं, तो एक मैक्सिमम पकड़ रहे हैं कि सेकंड वीक ऑफ जुलाई इसमें आपका पक्का के पक्का रिजल्ट आएगा। तो बच्चों शेयर करते रहना, जो बच्चे नहीं देख रहे टेंथ वाले उन्होंने भी लाइक करना। टेंथ का भी मैं सिलेबस स्टार्ट कर रहा हूँ बच्चों, जो फिजिक्स है वो पूरा पढ़ाऊंगा, इलेवन का भी सिलेबस मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ट्वेल्थ का तो ऑलरेडी। तो thanks for watching this video and best luck for your study.